Good afternoon students, how are you all? I hope you all are fine. So students, आप सभी बच्चों को पता है कि आपका क्लास टेस्ट चल रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है बच्चों, डेली रिवीजन करनी है। जो भी मैंने आपको सिलेबस दिया है उसके अकॉर्डिंग आपको रिवाइज करना है, यानी रिवीजन करना है। यस्टरडे आपका कौन सा टेस्ट था? इंग्लिश का। ओके, सो टुडे, टुडे किसका टेस्ट है? हिंदी। आपका आज हिंदी का टेस्ट है ना बच्चों, अच्छे से करना, ऑल द बेस्ट सभी को। ठीक है स्टूडेंट्स, जो आपको सिलेबस दिया है बेटा उसी में से आपको आएगा, ठीक है कोर्स, हाँ, जो भी आपका यूटी में आएगा। और दूसरी बात ये कि जो भी मैंने आपको दिया है वो मैंने आपको पहले से ही पढ़ाया हुआ है, ठीक है, और ज्यादा कुछ भी हार्ड नहीं है। बस आपको क्या करना है, थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है, यानी कि वर्ड्स को लर्न करने की, उसको समझने की, चाहे मात्राएं हैं, चाहे इंग्लिश में वर्ड्स हैं, या ईवीएस में वेजिटेबल्स नेम है, फ्रूट्स नेम है, छोटी छोटी स्पेलिंग्स आपको लर्न होनी चाहिए, तभी तो आप एग्जाम कर पाओगे। Okay student, so students today we are fill your book, your English book. So see all the student, look at the look at carefully. ये आपकी इंग्लिश की बुक है, ठीक है, न्यू इंटरेक्टिव इंग्लिश। देखिए आपको क्या निकालना है, page number 28, page number 28 सभी बच्चे निकालेंगे। Open your books, all the student open your book. Okay बच्चों, तो आज हम इनको फिल करेंगे। सबसे पहले आप ये देखिए, ये वाला पेज हमने फिल कर लिया था, कर लिया था ना बच्चों, ये पेज हमने फिल किया था। आज हम करेंगे पेज नंबर 28 फिल करेंगे। ऊपर सभी बच्चे देखेंगे, सभी बच्चे ऊपर देखिए क्या लिखा है, words with I and silent E, यानी कि जिसमें ई साइलेंट हो। काइट, काइट, इसमें ई की साउंड, ई की आवाज नहीं आती, साइलेंट का यही मतलब होता है। जो भी वर्ड साइलेंट होता है उसका साउंड हमें सुनाई नहीं देता, लेकिन हम जब स्पेलिंग राइट करते हैं तो हम प्रॉपर स्पेलिंग राइट करते हैं। तो आई की साउंड आ रही है ना, काइट, ठीक है, तो आई साउंड के वर्ड हम इसमें लिखेंगे। और क्या लिख सकते हैं हम बेटा, इसमें आई साउंड तो हमने किया हुआ है ना, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं N I N E, nine. Nine means नौ, नाइन मीन्स नौ, नाइन नंबर होता है ना, ये वही वाला नाइन है, ठीक है। और क्या लिख सकते हैं बच्चों बताओ, और क्या लिख सकते हैं इसमें? Line, very good, L I N E, line. Line मतलब स्टूडेंट्स लाइन क्या होती है? Tell me what is line. Line क्या होती है? ये, ये आपको क्या दी हुई है, खाली लाइंस दी हुई है, इनमें आप क्या कर रहे हो, फिल कर रहे हो ना, आपकी कॉपीज में लाइन होती है, ये वही वाली लाइन है, ठीक है। इसमें आई साइलेंट रहेगा, ठीक है, टी आई E tie. और क्या लिख सकते हैं हम इसमें? टाई। तो आई और ई साउंड हमारी क्या हो गई? ये कंप्लीट हो गई। Four words. K I T E kite, kite means पतंग। N I N E nine, nine means now. L I N E line, line mean lines जो होती हैं, ठीक है। T I E tie, tie क्या होती है? जो पापा क्या पहनते हैं? कमीज में पहनते हैं, और आप भी तो पहनते हो टाई अपनी स्कूल ड्रेस में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए words with I G H sound. I G H sound हमने कर लिया ना बेटा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या दिया हुआ है? N I G H T night. और हम क्या लिख सकते हैं इसमें? आई जी एच टी में E I G H T night. Night mean sorry eight, E I G H T eight, eight means आठ, एट मीन्स आठ, नाइट मीन्स रात, एट मीन्स आठ। और क्या लिख सकते हैं बेटा? L I G H T light, light means रोशनी यानी उजाला। जब भी हमें उजाला करना होता है तो हम क्या जलाते हैं? लाइट जलाते हैं ना बेटा। ये लिखा हुआ है L I G H T light. देखिए बच्चों, अब सबको सही से दिख रहा है L I G H T light, मैंने इरेज करके ठीक कर दिया है, ठीक है ना बच्चों। N I G H T night, night means रात। E I G H T eight, eight means आठ, ये टी है। L I G H T light, light means उजाला। और क्या लिख सकते हैं? पढ़ा था ना हमने F L I G H T flight. Flight क्या होती है बच्चों? फ्लाइट मीन्स, अ, उड़ान। जो एरोप्लेन होता है, जो हम एरोप्लेन में जाते हैं, मैंने आपको उस दिन भी बताया था, तो हम उसको क्या बोलते हैं कि हम कहाँ, किससे जा रहे हैं? हम फ्लाइट से जा रहे हैं, ठीक है। तो फ्लाइट मीन्स उड़-, उड़ान भरना, ठीक है, उसको फ्लाइट कहते हैं। जब हम एरोप्लेन से सफर करते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं? फ्लाइट। ओके, अब देखिए नेक्स्ट देखिए डबल ओ साउंड। ये डबल ओ साउंड भी हमने किया है ना, W double O D wood. Wood क्या होता है बच्चों? वुड देख रहे हैं आप, जो लकड़ी होती है उसको क्या बोलते हैं? वुड बोलते हैं। और क्या क्या पढ़ा था हमने? M double O N, M double O N moon, moon means चांद, मून मीन्स चांद। और क्या लिख सकते हैं डबल ओ वर्ड, आप बताइए? F double O D food, food means खाना। जो हम अपनी प्लेट में रख के खाते हैं वो क्या है? फूड। फूड मीन्स खाना। स्टूडेंट सभी बच्चे ध्यान से देखिए बच्चों, अब देखो ऐसी सिचुएशन है कि हमें आपको ऐसे पढ़ाना पड़ रहा है, नहीं तो हम आपको ऐसे पढ़ाते नहीं पढ़ाते ना, तो सभी बच्चों को बेटा कॉपरेट करना है, ठीक है। अगर आपको ना समझ में आए प्लीज आप मैम से पूछ लेंगे। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखिए, फूड के अलावा हम क्या लिख सकते हैं डबल ओ वर्ड, एक और, हम्म, स्पून लिख सकते हैं हम, हाँ, S P double O N spoon, spoon means चम्मच, स्पून मीन्स चम्मच। M W double O D wood, wood means लकड़ी। M double O N moon, moon means चाँद, मून मीन्स चाँद। F double O D food, food means खाना। S P double O N spoon, spoon means चम्मच, स्पून मीन्स चम्मच। नेक्स्ट देखिए बच्चों, ओ साउंड। ओ साउंड वैसे हमने पढ़ा नहीं है, लेकिन हम इनके वर्ड्स कर लेंगे, ठीक है बच्चों। ओ साउंड के वर्ड्स तो हम कर ही सकते हैं। ओके, देखिए R O S E rose, rose के अलावा स्टूडेंट हम यहाँ पर लिख सकते हैं एन, जिसमें ई साइलेंट होना चाहिए, N O S E nose, nose means नाक। और क्या लिख सकते हैं हम्म, जिसमें ई साइलेंट हो, M O R E more, M O R E more, more means ज्यादा। हमने पढ़ा है ना मोर और लेस, मोर मीन्स ज्यादा, ठीक है स्टूडेंट। और क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर बेटा, लिख सकते हैं सी ओ एन ई कोन। आपको पता है कोन क्या होता है? कोन इस तरीके से, इस तरीके का होता है कोन, इस तरीके का। और ये किसका होता है? आपने आइसक्रीम खाई है कोन वाली? कोन वाली आइसक्रीम आप सभी बच्चों ने अगर खाई हो तो आपको पता होगा कि ऊपर से आइसक्रीम लगी होती है और नीचे से क्या होता है, नीचे से उसका कोन लगा हुआ होता है, ठीक है, उसको कहते हैं कोन, ठीक है, जो कि ट्रायंगल शेप का होता है, उसको क्या बोलते हैं, कोन बोलते हैं। मेहंदी की कीप कभी देखी है? मेहंदी की कीप जो होती है उस वो कैसी होती है, कोन बना हुआ होता है ना, एक कोन होता है, उसमें हम मेहंदी भरते हैं, ठीक है, तो इट्स कॉल्ड कोन। ओके, आगे चलेंगे बेटा, ओ डब्ल्यू साउंड। सबसे पहले आउल लिखा है, ओ डब्ल्यू आना चाहिए इसमें, ओ डब्ल्यू, ये देखिए O W, O W sound आना चाहिए, O W L owl, owl means उल्लू। अब आप यहाँ पे क्या क्या लिख सकते हो, C O W cow, cow means गाय, ओ डब्ल्यू आ रहा है ना, C R O W crow, C R O, C R O W crow, crow means कौआ। ओके, काव काव करता है ना कौआ, कौआ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्रो बोलते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। और क्या लिख सकते हो, जी L O W glow. Glow means चमकना। आपने देखा है जैसे कि कहते हैं वाह आपका फेस तो बहुत ग्लो कर रहा है, तो ग्लो मीन्स चमकना। कोई भी चीज जो चमकती है यानी कि ग्लो करती है उसको क्या बोलते हैं? चमकना। ठीक है, ग्लो करना इट मीन्स। ओके स्टूडेंट्स, आगे चलेंगे। Words with O A sound. O A sound में सबसे पहले लिखा है R O A D road. Road लिखा है स्टूडेंट। ओ और ए आना चाहिए इस साउंड में, इसके जितने भी वर्ड्स होंगे ओ और ए साउंड आनी चाहिए। तो R O A D road, और हम क्या लिख सकते हैं? B O A T boat, B O A T boat, G O A T goat और S O A P soap. तीनों वर्ड्स हमने लिख दिए। R O A D road, road means सड़क, जैसे कि आपको दिखाया गया है सड़क। ठीक है, आप सड़क पे चलते हैं ना तो ये सड़क है। ठीक है, B O A T boat, boat means क्या होता है? नाव। जी नाव, नाव जो पानी में चलती है, तैरती है। ठीक है, बच्चे कागज की नाव बना के तैराते हैं ना, वो वाली नाव है। G O A T goat, goat means, goat क्या होती है? बकरी। S O A P soap, soap means साबुन। जिस साबुन से हम नहाते हैं उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सोप। क्या बोलते हैं? सोप। ओके स्टूडेंट्स, चलिए अब आगे देखेंगे। O U sound, O U sound लिखना है बेटा। M O U S E, O और यू आना चाहिए उसमें। ठीक है, M O U S E mouse. ठीक है, माउस लिखा है। और हम क्या लिख सकते हैं? H O U S E house लिख सकते हैं स्टूडेंट्स। एच ओ और यू आ रहा है ना, सभी वर्ड्स जो कि जिस, जिस भी वर्ड से दिए गए हैं, जैसे डबल ओ, ओ डब्ल्यू या ओ ए, तो इसमें वही चीज आ रही है ना, वो रिपीट हो रही है ना, जैसे आउल, काओ, क्रो, ग्लो, वैसे ओ you sound है तो माउस, हाउस, हाउस मीन्स घर। और क्या लिख सकते हैं student? Mouth, M O U T H, mouth, mouth means मुंह, माउथ मीन्स मुंह। ठीक है, मुंह पता है ना क्या होता है, जहां पे हमारे लिप्स होते हैं, ये वाला पोर्शन क्या है हमारा मुंह है। ठीक है, और हम एक और वर्ड लिख सकते हैं S O U N D, S O U N D sound. Sound मतलब आवाज, जैसे कि मैं क्लैप करती हूँ या टैप करती हूँ तो क्या आती है? आवाज आती है। या जब हम बोलते हैं तो क्या आती है? आवाज आती है। कोई भी रिंग बजती है तो क्या आती है? आवाज आती है। तो ये साउंड्स होती हैं, जैसे टैप टैप, क्लैप क्लैप, कुछ भी साउंड क्रिएट करते हो आप तो उसको क्या बोलते हैं? साउंड। साउंड यानी कि धुन और आवाज। ठीक है, आप देखेंगे बच्चों words with U and silent E, U sound और साइलेंट ई। अब देखो सबसे पहले फ्लूट बना हुआ है, फ्लूट मीन्स मुरली, और आप इसमें ये भी लिख सकते हो B L U E blue. क्या क्या बन गया बच्चों? ब्लू। देखो ई साइलेंट है, ई की आवाज इसमें नहीं आएगी। G L U E glue. Glue means ये होता है ग्लू, इसको बोलते हैं ग्लू, जिससे आप अपनी कॉपीज वगैरह चिपकाते हो तो इसको क्या बोलते हैं? ग्लू बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, और एक और चीज लिख सकते हैं F L U E flu. आपको पता है जब भी कोई बीमारी आती है जो कि एक दूसरे को मतलब कि इन्फेक्टेड कर देती है, कोई भी इन्फेक्टेड जब इन्फेक्शन आता है तो उसको बोलते हैं बेटा फ्लू। जैसे कि अभी कोरोना वायरस था तो ये भी एक, एक तरह का फ्लू ही तो है। जैसे कि स्वाइन फ्लू होता है, ये सब क्या है, एक फ्लू है। तो फ्लू मतलब एक ऐसी बीमारी जो कि एक से दूसरे व्यक्ति में पहुंच जाती है, एक इंसान से दूसरे में पहुंचती है, उसको क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? फ्लू बोलते हैं। कहते हैं ना कि फ्लू हो गया हमें, जैसे आई फ्लू जिसमें इन्फेक्शन होता है जिस, जिस भी बीमारी में, तो उसको बोलते हैं flu, F L U E flu. So now students, अब हम एक बार इनको रीड करेंगे। K I T E kite, N I N E nine, L I N E line, T I E tie. क्या बन गया? W double O D wood, M double O N moon, F double O D food, S P double O N spoon, O W L owl, C O W cow, C R O W crow, G L O W glow. आगे चलेंगे students, M O U S E mouse, H O U S E house, M O U T H mouth, S O U N D sound. आगे चलेंगे students, N I G H T night, E I G H T eight, L I G H T light, F L I G H T flight, R O S E rose, N O S E nose, nose means नाक, M O R E more, C O N E cone, R O A D road, B O A T boat, G O A T goat, S O A P soap. देखिए ओ ए साउंड आया इसमें। F L U T flute, B L U E blue. Blue क्या होता है? कलर होता है, यानी कि नीला colour. G L U E glue, F L U E flu. So student, आज आप सभी को क्या करना है? पेज नंबर 28 को फिल करना है। पेज नंबर 28 क्या करना है आपको? फिल करना है। ओके स्टूडेंट, थैंक यू बच्चों।